Hi everyone, welcome to the channel, it's me Simran Sahni. तो क्लास 12 स्टूडेंट जल्दी से कर दो इस वीडियो को लाइक, क्योंकि आज मैं तुम्हें पढ़ाने वाली हूँ पहला चैप्टर Physical Education का, management of sporting events in best way. ऐसे पढ़ाऊँगी आपको इस चैप्टर को कि इस चैप्टर से प्यार हो जाएगा तुम्हारे को। इतना मजेदार चैप्टर है, इतना इजी चैप्टर है, इतने नंबर मिलेंगे तुम्हारे को एग्जाम में अगर इस चैप्टर को इस वीडियो से देख लिया तुमने। ठीक है जी, क्या पढ़ने वाले हैं हम? ये हमारा Physical Education का पहला चैप्टर है। नाम क्या है इसका? Management Of Sporting Event. अगर तुमने वीडियो को लाइक नहीं करा तो जल्दी से लाइक कर दो और मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से अपना नाम भी बता दो, ठीक है, क्योंकि तुम वो सारे भाई बहनों जो अभी आने वाले Physical Education के एग्जाम में बहुत बढ़िया नंबर लेकर आने वाले हो, और बहुत बढ़िया से मेरा मतलब है 100 मार्क्स। ये सबसे आसान चैप्टर है हमारे इंटायर Physical Education का। क्या पढ़ना है हमको इसमें? इसमें हमें पढ़ना है जब भी कोई स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज कराई जाती है तो वो किस तरीके से होती है। जैसे तुम वर्ल्ड कप देखते हो, तुम जो है टेस्ट मैचेस देखते हो क्रिकेट के, और तुम फुटबॉल देखते हो, तुम बास्केटबॉल देखते हो, तुम अलग-अलग गेम्स को जो है टीवी पे चला के देखते हो ना, तो वो जो टूर्नामेंट कराए जाते हैं भाई साहब वो कैसे होते हैं, ये तुम्हें सबसे पहले इसके अंदर जानना है, ठीक है। जो वो मैचेस रखवाए जाते हैं, आपने देखा है एक टीम दूसरे टीम के साथ खेलती है, भैया इंडिया पाकिस्तान का मैच है, फिर इंडिया श्रीलंका का मैच है, then Australia और न्यूजीलैंड का मैच है। क्रिकेट को सही एग्जाम्पल लेके सोचो, इतने सारे मैचेस होते हैं, तो भाई वो कौन सी टीम का किस टीम के साथ मैच करवाया जाएगा, वो पीछे कोई मैनेजमेंट टीम बैठ के डिसाइड करती होगी ना, वो कैसे डिसीजन लिया जाता है। फिक्सचर्स बनाना सीखोगे, फिक्सचर मतलब क्या कि किस तरीके से कौन सी टीम के साथ मैच कराया जाएगा। भाई बहुत ही बढ़िया चैप्टर है, तो शुरू करते हैं हम अपने इस चैप्टर को। नाम क्या है फिर से देख लो ना, management of sporting event. Sporting तो मतलब समझ गए, स्पोर्ट्स इवेंट्स मतलब क्या, कोई बहुत बड़ा क्या हो रहा है, समारोह हो रहा है। जैसे हम लोग जो है वर्ल्ड कप हो गया, ये एक स्पोर्टिंग इवेंट है, अ, 2020 का जो वर्ल्ड कप हो गया वो भी स्पोर्टिंग इवेंट है। कोई भी मैच हो रहा है, कोई भी टूर्नामेंट हो रहा है, वो आप मान लो स्पोर्टिंग इवेंट है। अब हमें ये जानना है भाई वो कराया कैसे जाता है। तुम तो टीवी खोल के देख लेते हो सीधा सीधा मैच, बट पीछे भी तो बहुत मेहनत होती होगी, स्टेडियम डिसाइड करना, स्टेडियम पे सारे इक्विपमेंट पहुंचाना, अ, प्लेयर्स, मैचेस, अ, डिसाइड करना कैसे होंगे, जो है स्पेक्टेटर्स के लिए सारी की सारी तैयारी करना, वो सब कैसे होता है ये जानोगे आप इस चैप्टर के थ्रू, ठीक है। तो स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट, जब भी किसी स्पोर्ट्स इवेंट को मैनेज करना हो, तो में से किसी ने स्टेडियम के अंदर जाके मैच देखा है? देखा है तो जल्दी लाइव चैट में बता दो और कमेंट सेक्शन के अंदर कि आपने देखा है और कैसा लगता है। बड़ा ही अलग सा लगता है ना वहाँ जाके जब मैच देख के आते हैं। तो वही चीज़ें आप जानोगे कि वो जब वहाँ पे टूर्नामेंट करवाया जाता है तो उसमें पीछे कितनी प्लानिंग लगती होगी, कितनी मैनेजिंग लगती होगी, कितनी ऑर्गेनाइजेशन लगती होगी, that you will study here, ठीक है। इसमें एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, explain the functions, uh, that are perform during sports event management. Sports की इवेंट को कोई भी बड़े से बड़ा हो या बहुत सिंपल, तुम्हारे स्कूल में भी अगर स्पोर्ट्स डे ऑर्गेनाइज कराना हो तो वो इवेंट को ऑर्गेनाइज कराने के लिए क्या-क्या फंक्शन लगते हैं। तो there are basically 5 function जिनकी जरूरत होती है कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट को मैनेज कराने के लिए। क्या होते हैं वो 5 फंक्शंस? उसमें से सबसे पहला फंक्शन आता है प्लानिंग, ठीक है। सबसे पहले करी जाती है प्लानिंग। प्लानिंग के बाद क्या करी जाती है? ऑर्गेनाइजिंग करी जाती है। ऑर्गेनाइजिंग के बाद क्या करा जाता है? स्टाफिंग करी जाती है। स्टाफिंग के बाद करा जाता है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग के बाद करा जाता है कंट्रोलिंग। ये 5 फंक्शन लर्न करने हैं, एग्जाम में लॉन्ग आंसर में आएगा, लिख देना, शॉर्ट में आएगा, एमसीक्यू में आएगा, नंबर ही नंबर, ठीक है। तो फर्स्ट आता है हमारा what are the Functions of sports event management. तो उसका पहला फंक्शन क्या होता है? प्लानिंग क्या होता है। तो प्लानिंग की डेफिनेशन लर्न करनी है। What is planning? Planning is the process of making a sequence of work for a future line of action. जैसे कि मैं तुम्हें कह रही हूँ, अब तुम स्पोर्ट्स इवेंट को साइड कर दो, मैं कह रही हूँ तुम्हारा बर्थडे है, ठीक है, तुम्हें अपना बर्थडे बहुत बड़े, तुम्हारे शहर के सबसे बड़े कैफे में तुम्हें अपना बर्थडे रखवाना है। तो सबसे पहले तुम क्या करते हो, प्लान बनाओगे बैठ के, अपने दोस्तों के साथ बैठ जाओगे और प्लान बनाओगे, भाई मेरे इस डेट को बर्थडे है, ठीक है, मैं ऐसे इस लोगों को बुलाना चाहता हूँ, वो जो है मैं उस वाले फ्रेंड को नहीं बुलाऊंगा, वो मुझे पसंद नहीं है, ये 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 ऐसे आप प्लान बनाओगे अपने दिमाग के अंदर, पेरेंट्स को भी बताओगे, वेन्यू वगैरह डिसाइड करोगे। तुमने प्लान करा कि भाई तुम्हारा जो वो बर्थडे है उस दिन की जो पार्टी है वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो। जैसे तुम पढ़ाई करते हो, अब तुम्हारा फिजिकल का पेपर है, तुमने मेरी स्ट्रैटेजी वीडियो देखी कि हाँ भाई दीदी ने बताया दो दिन में हम ऐसे पढ़ेंगे, तीन दिन में हम ऐसे पढ़ेंगे, तो that you made a plan ना। तो येस, कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज कराना हो तो सबसे पहले क्या बनाई जाती है, प्लानिंग बनाई जाती है। प्लानिंग की डेफिनेशन इन दोनों में से कोई भी एक लर्न कर लो। और ये जितने भी नोट्स हैं जो मैं यहाँ स्लाइड पे चला रही हूँ उसकी मैंने बुकलेट बना दी है, वो तुम्हें फ्री ऑफ कॉस्ट या गूगल ड्राइव में अटैच कर दी है, डाउनलोड कर लो उसको, उसमें से रिविजन कर लेना। कोई नोट्स की टेंशन मतलब मैं सारे प्रोवाइड कर रही हूँ। हमारा जो सीबीएसई का स्टडी मटेरियल है उसमें हमें सब इतने सिंक्रोनाइज वे में गिवन है, मैंने वहाँ से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में से देख के सबसे सिंप्लीफाइड डेफिनेशंस निकाल कर आपका स्टडी मटेरियल क्रिएट कर दिया है, तो इसको डाउनलोड कर लेना। तो फर्स्ट is planning. Exam में सबसे पहले पूछा जाएगा आपको what is planning, या पूरा लॉन्ग क्वेश्चन में आया पांचों फंक्शन समझाने होंगे तो भी प्लानिंग लिख दी। तो प्लानिंग की कोई भी एक डेफिनेशन याद कर लो। प्लानिंग मतलब क्या हुआ? प्लानिंग मतलब खुद सोच लो, प्लानिंग मतलब क्या, तुम प्लान बना रहे हो जिससे तुम्हारी जो भी कोई जो जो भी आप इवेंट के लिए प्लान बना रहे हो वो सक्सेसफुल हो जाए। तुम्हारा अभी प्लान तुमने क्या बनाया, Physical Education के पेपर सक्सेसफुल हो जाए। तो प्लानिंग मीन्स क्या है, planning is a process of making a sequence of work for a future line of action, या फिर planning is a intellectual process. ये वाली लाइन लर्न कर लो भाई, बहुत बेहतरीन है। प्लानिंग एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, थोड़ा दिमाग लगता है इसमें। थिंकिंग इन एडवांस, आप एडवांस में सोच रहे हो about setting of goals and developing strategies which are required to attain the goal efficiently. मेरे को ये डेफिनेशन पसंद है। कुछ बच्चे कहेंगे मुश्किल है, नहीं मुश्किल नहीं है भैया, आसान है, लर्न करो इसको। क्या है प्लानिंग, क्या है प्लानिंग? एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है जिसमें हम एडवांस में सोचते हैं, सेट करते हैं गोल्स को, स्ट्रेटेजीज बनाते हैं जो रिक्वायर्ड है हमारे फ्यूचर गोल को अटेन करने के लिए। ठीक है, प्लानिंग की डेफिनेशन समझ गए। अब ऑब्जेक्टिव्स ऑफ प्लानिंग लर्न करो। क्या है ऑब्जेक्टिव, प्लानिंग करने की जरूरत क्या है? मत करो ना प्लानिंग, सीधा ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग करना शुरू कर दो। प्लानिंग की जरूरत क्या है उसकी आप बताओ, what are the importance of planning या ऑब्जेक्टिव्स ऑफ प्लानिंग। तो सबसे पहले it helps in keeping good control in organisation of a tournament. अगर आप सब कुछ प्लान करके चल रहे हो तो सब कुछ अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज होगा। Reduce the chances of mistake. अब जैसे कोई स्पोर्ट्स इवेंट हो, आपके स्कूल में स्पोर्ट्स डे ऑर्गेनाइज कराना था, पहले आपके टीचर्स ने बैठ के प्लान बना लिया कि भैया नाइन टू ट्वेल्थ तक की ये वाली रेसेस होंगी, इन इन बच्चों को पार्टिसिपेंट्स की लिस्ट आ चुकी है, सबसे पहले ये वाली रेस, बच्चों को ये प्राइज़ मिलेगा, फिर चीफ गेस्ट ये आएंगे, डेकोरेशन ऐसी होगी, टीचर्स ने बैठ के प्लान बना लिया, उसके बाद आगे का काम किया गया, तो चांसेस मिस्टेक की बहुत रिड्यूस हो जाती है। टू प्रमोट इनोवेटिव आइडिया। मैंने क्या कहा, तुम लोगों का दोस्तों का सारा झुंड बना है, तुम्हारे बर्थडे की पार्टी की प्लानिंग हो रही है, तो हर कोई एक ना एक आइडिया देगा, वो कहेगा भाई हम ऐसे भी कर सकते हैं, हम ऐसे भी कर सकते हैं, तेरी बर्थडे की पार्टी में हम ऐसे भी कर सकते हैं। तो जितने ज़्यादा लोग बैठ के प्लान करते हैं तो और प्लानिंग के समय पर इनोवेटिव आइडियाज़ निकल के आते हैं। To provide direction towards the goal, ठीक है, टू रिड्यूस अनड्यू प्रेशर। अब तुमने Physical Education के पेपर की पहले से प्लानिंग कर रखी है, कोई नहीं भाई सुनो दीदी दो दिन में तीन दिन में पूरा सिलेबस दिमाग में बसा देंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना देगी, तो प्रेशर नहीं है ना दिमाग पे, तो येस प्लानिंग करने से अनड्यू प्रेशर रिलीज हो जाता है। To provide proper coordination among the committees. अब यहाँ कमेटीज का रोल वाली बात क्यों लिखी हमने, जैसे स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट जब ऑर्गेनाइज होता है, बड़ी बड़ी इवेंट्स ऑर्गेनाइज होती है, तो उसमें बड़ी बड़ी कमेटी होती है, भाई ये ग्राउंड की कमेटी, भाई ये फर्स्ट एड कमेटी, ये टेक्निकल कमेटी। तो जब प्लान बनाया होता है तो कमेटीज़ को भी अच्छे से हम ऑर्गेनाइज कर लेते हैं, ठीक है। Good control over the activities, सब एक्टिविटीज़ पर तुम्हारा कंट्रोल हो। और इंप्रूव एफिशिएंसी, एफिशिएंसी मतलब जो तुम्हारा फ्यूचर टास्क है ना, जैसे तुम्हारा फिजिकल का पेपर, स्पोर्ट्स डे ऑर्गेनाइज कराना, तुम्हारा बर्थडे ऑर्गेनाइज कराना, वो एफिशिएंटली उसमें कोई कमी ना हो, इसलिए हमारा पहला फीचर होता है प्लानिंग। स्क्रीनशॉट क्लिक करना चाहो कर सकते हो, वरना मैं तुम्हें नोट्स प्रोवाइड कर दूंगी, there is no need to worry, ठीक है। अब आते हैं हम अपने सेकंड फंक्शन पे। सेकंड फंक्शन होता है हमारा स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज कराने का, ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइज करना। ऑर्गेनाइजिंग में क्या होता है, ऑर्गेनाइजिंग वो प्रोसेस है जैसे तुमने सोच लिया भाई बर्थडे कराना है, उसके बाद तुम ऑर्गेनाइज कर रहे हो। वर्क और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को इसमें हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। आप सोचोगे अच्छा मेरा बर्थडे है तो एक लड़के को कह दिया भाई तो केक लेकर आई हो, एक लड़के को कह दिया भाई तो सबको बता दियो, व्हाट्सएप पे ग्रुप बना लियो, उस पर मेरी तरफ से इन्विटेशन दे दियो। एक लड़के को तुमने कह दिया कि भाई तू जो है ना सारा केटरिंग संभालेगा, तुझे ये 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 खाने की चीज़ें मुझे अपने बर्थडे में चाहिए। दोस्त होते हैं ना, हेल्प तो करते हैं दोस्त। और एक जने के साथ मिलकर तुमने सॉन्ग्स की प्लेलिस्ट बना ली डांस के लिए, एक जने के साथ मिलकर तुमने गेम्स डिसाइड करने हैं कि भैया तुम गेम्स डिसाइड करना क्या क्या हम गेम खेलेंगे, तुम बहुत ग्रैंड बर्थडे कर रहे हो अपना। तो क्या हुआ, ये तुमने वर्क और रिस्पॉन्सिबिलिटी सोच ली कि भाई ये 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 एरियाज है जहाँ पे हमें काम करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो organising refers to the process through which various work या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेटेड टू इवेंट या फिर प्रोग्राम आर स्पेसिफाइड। जैसे घर में शादी होती है तो लड़की के मम्मी पापा, लड़की के मम्मी पापा क्या करते हैं, पूरे खानदान वालों की मीटिंग बुलाते हैं और बताते हैं जी मेहंदी के फंक्शन में ये है, एक को मेहंदी के फंक्शन की ड्यूटी दे दी, एक को हल्दी के फंक्शन की ड्यूटी दे दी, एक को कह दिया भाई आप शादी वाले दिन पे खाने की टेबलों के पास रहना, दादाजी वहाँ कुर्सी लगा के बैठे होते हैं सब कुछ देख रेख करने के लिए, ठीक है। तो ये सब क्या होता है ऑर्गेनाइजिंग में, क्या है, आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझते हो, ये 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 काम करवाने की ज़रूरत है, डन। तो classified and then assign to various peoples and committees, ठीक है। तो ये पूरी डेफिनेशन तुम्हें ऑर्गेनाइजिंग की बहुत आसान डेफिनेशन है। Organising refers to the process through which various work responsibility related to a program are specified. Specify करा जाता है, क्लासीफाई करा जाता है और उन लोगों को असाइन कर दिया जाता है, तुम ये काम करोगे, तुम ये काम, तुम ये काम, तुम ये काम, ठीक है। ये है हमारा ऑर्गेनाइजिंग, ठीक है। अब ऑर्गेनाइजिंग कराने के फायदे क्या होते हैं, अब ऐसा नहीं है मैं तुम्हें बस ऑर्गेनाइजिंग की डेफिनेशन, भैया एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आएगा, what are the benefits of organising. तो ऑर्गेनाइजिंग कराने में क्या होता है, क्या प्रोसेस है ऑर्गेनाइजिंग करने का, ये देख लो। ऑर्गेनाइजिंग कैसी होती है, identification and division of work. सबसे पहले ऑर्गेनाइजिंग में क्या होता है, identification and division of work. Identify करो, जैसे स्पोर्ट्स डे करवाना है तो भाई ये वाले हमने रेसेस रखनी है, डिवाइड कर दो वर्क को। एक बच्चे को कह दिया तुम डेकोरेशन देखोगे, एक बच्चों की टीम को, एक बच्चों की टीम को कह दिया नाम लिखवा के लाओ, एक बच्चों की टीम को कह दिया कि तुम लोग जो है रेस ट्रैक्स को देखो, सब सही से सेटिंग हो रही है वहाँ पे, यानी डिवाइड कर दिया वर्क को। Second, formation of departments and committee. Organisation में ये भी होता है, जो मैंने कहा ना इन बच्चों को कह दो, इन बच्चों को कह दो, तो पहले उन बच्चों की टीम बनाओ, भाई ये बच्चे डेकोरेशन देखेंगे, ये बच्चे रिफ्रेशमेंट देखेंगे, ये बच्चे जो है डिबेट देखेंगे, स्पीच अनाउंसमेंट जो होती है, ये बच्चे पोस्टर्स बनाएंगे, ये बच्चे रेस में पार्टिसिपेट लेंगे, तुमने कमेटी बना दी। नेक्स्ट, Assignment of duties to department and committee, सबको उनकी ड्यूटीज असाइन कर दी। और लास्ट में इसमें होता है establishing report relations between all department committees and staffing, यानी कि फिर आपस में इनकी रिपोर्ट बनानी होती है कि सब अच्छे से कोऑर्डिनेशन से वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये फोर्थ वाला तो चाहे तुम रहने भी दो, ये तीन स्टेप्स जरूर आपको लिखने हैं। डन। अब आते हैं हम अपने अगले स्टेप पे, अगले फंक्शन पे। ऑर्गेनाइजिंग के बाद अगला फंक्शन आता है हमारा स्टाफिंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट का। Staffing refers to the process of appointing, filing, hiring, कुछ भी लिख लो या सिलेक्टिंग लिख देना, eligible persons by evaluating their skill and knowledge for specific post. तो स्टाफिंग फीचर्स में क्या होता है, जैसे मैंने कहा कि भाई हमने स्पोर्ट्स डे के लिए, स्पोर्ट्स डे के लिए हमें एक कमेटी हमने बना दी कि कोई बच्चे हैं जो स्पीच देंगे, जो अनाउंसमेंट करेंगे, भाई अब ये रेस होने वाली है, अब ये रेस होने वाली है, वो अनाउंसमेंट करेंगे। अब उनके लिए हमने स्टाफिंग करनी है। स्टाफिंग कैसे करेंगे, हम उन स्कूल में से वो बच्चों को ढूंढेंगे जिनकी स्पीकिंग स्किल अच्छी है, जिन्होंने पहले कभी किसी इवेंट में जो है अनाउंसमेंट करी हो, जिनको जिनकी जो स्पीच है, जो डिबेट कर सकते हैं, जो सब लोगों के सामने अच्छे से प्रेजेंट कर सकते हैं बात को, तो उन बच्चों को आप चुनोगे। तो वो उन बच्चों को जो चुना गया है ना, उसी प्रोसेस को स्टाफिंग कहते हैं। समझ गए। अब जैसे कोई स्पोर्ट्स में कोई बहुत बड़े लेवल पे अगर कोई फंक्शन हो रहा हो, आप मान लो कि समझ लो कोई क्रिकेट मैच ही हो रहा हो तुम्हारे यहाँ पे, तो इसमें स्टाफिंग क्या होगी, उन लोगों को ढूंढा जाएगा जो अच्छे से अनाउंसमेंट कर पाए, उन लोगों को ढूंढा जाएगा जो फर्स्ट एड कमेटी वाले हम बनाएंगे, जो जो है डॉक्टर्स अपॉइंट करे जाएंगे कि भैया किसी को चोट लग गई तो वो उनको ठीक करे जाके। तो इस तरीके से स्टाफिंग भी स्पोर्ट्स इवेंट का में जो है सबसे इंपॉर्टेंट एक फंक्शन होता है। तो भाई हमने ऑर्गेनाइजिंग में क्या करा था, काम का बंटवारा करा था, और स्टाफिंग में उस बंटवारा किए गए काम में कौन काम आके करेगा उन लोगों को चुनना होता है, ठीक है। अब स्टाफिंग प्रोसेस में क्या होता है, सबसे पहले estimating the man power required, पहले आप रिक्वायर्ड मैन पावर एस्टिमेट करते हो, भाई ढाई इतना बड़ा इवेंट है तो 200 लोगों की ज़रूरत है, 300 लोगों की ज़रूरत है, एस्टिमेट कर ली। Selecting and recruitment of suitable candidates, उसके बाद ज़रा देखा ऐसा तो नहीं किसी को भी रख लेंगे काम पे, जो सूटेबल है, जो लायक है काम करने के, उन्हें अपॉइंट करा, फिर उनको प्लेसमेंट कर दी उनकी, ठीक है, बता दिया इतने पैसे मिलेंगे। वो ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन मतलब क्या होता है, उनको सिखाना कि भाई हमारा इवेंट ये है, हमें इस टाइप का काम आपसे चाहिए, ट्रेन करना उनको और डेवलप करना, ये सिंपल आपका स्टाफिंग के अंदर जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट रोल आता है हमारा डायरेक्टिंग। अब ये डायरेक्टर का काम क्या होता है, भाई डायरेक्टर जी का काम बड़ा बढ़िया है, आसान नहीं कहेंगे, बहुत बढ़िया काम है। ये क्या करेंगे, ये एक जगह पे बैठेंगे और अपनी निगरानी में सारे काम को कराएंगे। जैसे शादियों में होते हैं दादाजी घर के, बैठ जाते हैं कुर्सी पे और सबको बताते हैं ये ऐसे करो, ये ऐसे करो, ये ऐसे करो। ये काम है डायरेक्टिंग का कि उसकी निगरानी में सारा काम फर्स्ट क्लास और बढ़िया होना चाहिए, कोई कमी की गुंजाइश ना रहे, कोई इंसान डर जाए, परेशान होता है तो वो आके मोटिवेट करे, अरे कोई नहीं टेंशन मत लो, सब सही होगा। कोई अगर आपस में भिड़ने लग जाए, दो कमेटीज़ आपस में भिड़ने लग जाए, लड़ाई करने लग जाए दो लोग, तो वो जाके करे लड़ो मत, आराम से काम करो। ये काम है भैया डायरेक्टर का, ठीक है। तो directing refers to instructing, guiding, communicating and inspiring human workforce to achieve particular objective, ठीक है। डायरेक्टिंग मतलब क्या हो गया कि डायरेक्टर का काम होता है, इसमें एक डायरेक्टर पॉइंट होता है, वो जाएंगे जो लोग काम करें उन्हें कहेंगे, उन्हें गाइडलाइंस देंगे, उन्हें इंस्ट्रक्ट करेंगे, उनसे बात करेंगे सो that वो एफिशिएंटली काम कर पाए, ठीक है। डायरेक्टर का फंक्शन क्या क्या होता है आप ये देख लो। सुपरविजन ऑफ सबॉर्डिनेट्स, ठीक है, उनको देखो भैया सही से काम कर रही है, ये तो नहीं खाली बैठे हैं, काम तो कर रहे हैं ना। कम्युनिकेशन, उनको जो है बातचीत करना उनसे require regarding what to do what not to do, ठीक है। Leadership, it refers to influencing subordinates to make them do work what the leader wants them to do, कि भैया आपको ये काम करना है अच्छे से करो, मोटिवेट करना उनको, तो ये होता है डायरेक्टर का काम, ठीक है। अब आते हैं हम अपने लास्ट फंक्शन पे, हमारे स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट के जो होता है controlling. Controlling refers to ensuring that all activities are performed as per the plans. तो ये ना कहीं ना कहीं डायरेक्टिंग से मिलता जुलता ही लगता है, बट ये डायरेक्टिंग नहीं है। लास्ट आता है हमारा कंट्रोलिंग, जिसमें हमें ये इंश्योर करना होता है कि भाई ये जितने भी काम हैं वो ठीक से हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। डेफिनेशन देखो, controlling refers to ensuring that all activities are perform as per the plan. जैसे तुम्हारी बर्थडे पार्टी में कंट्रोलिंग तुम करोगे, भाई केक आ गया ना, केटरिंग डिसाइड हो गई ना, मेरे सारे फेवरेट फ्रेंड्स के पास नहीं होता चला गया ना, और मेरे डांस डिसाइड हो गए ना, प्लेलिस्ट हो गई ना, और ये गेम्स डिसाइड हो गए ना, चल भाई ठीक है अब सब बढ़िया हो गया। कंट्रोल करना कि भाई सब एक्टिविटीज सही से हो रही है या नहीं हो रही है, ठीक है। Controlling process of sports event management में क्या लिखने का जो है इंक्लूड करा जाता है, सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स, कि भाई परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड रख दिया, इस लेवल की परफॉर्मेंस हमें चाहिए। मैनेजमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस, ठीक है, comparison of actual performance, taking corrective action as per requirement, अगर कुछ गड़बड़ लग रही है तो करेक्ट एक्शन लिए कि सब कुछ सही से हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कंट्रोलिंग। सो एक बार रिवाइज कर लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा। स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट के जो है कितने फंक्शन हो गए हमारे, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, ठीक है, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। तो यहाँ से आप देख लो what are the function में functions of sports event management, planning, organising, ठीक है, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। ये पांच फंक्शंस हैं, इनकी डेफिनेशन मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया गूगल ड्राइव लिंक के अंदर, और उनके जो है उनको डिटेल में भी अगर लिखने को आए वो भी डन। अब आते हैं हम अपने अगले टॉपिक पे, जो है हमारा various committees and their responsibilities. अब कोई वर्ल्ड कप होना हो या कोई भी क्रिकेट का टूर्नामेंट होना हो या फुटबॉल का टूर्नामेंट होना हो या कोई भी स्पोर्ट्स का टूर्नामेंट होना हो, टूर्नामेंट मतलब क्या, बड़े लेवल पे जहाँ पे लोग आके देखेंगे और प्लेयर मैचेस खेलेंगे, कोई भी इवेंट होना उसमें कमेटीज़ बनाई जाती है और वो कमेटीज़ ध्यान रखती है कि वो इवेंट ऑर्गेनाइज कैसे कराया जाएगा, ठीक है। तो कुछ कमेटीज़ से हम मिलते हैं और फिर आपको ये भी जानना है कि उन कमेटीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी प्री यानी कि टूर्नामेंट के स्टार्ट होने से पहले क्या होती है, टूर्नामेंट चलते समय क्या होती है, टूर्नामेंट खत्म होने के बाद उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जैसे आप ग्राउंड कमेटी के बारे में सोचो, तुमने स्पोर्ट्स कोई भी टूर्नामेंट देखा होगा उसमें ग्राउंड देखा है, जब शुरू नहीं होता उससे पहले ग्राउंड को बिल्कुल ठीक करा जा रहा होता है, देखा जा रहा होता है, पूरी वो चेक करा जा रही होती है फील्ड को कि वहाँ वाटर तो नहीं है, मतलब वो नहीं है, मॉइस्चर तो नहीं है, ऐसा कुछ, ठीक है। ड्यूरिंग भी जब कभी बारिश हो जाए तो वो आके उसके ऊपर पूरा कवर कर देती है, ठीक है। और बाद में भी वो लोग पूरी सेटिंग करके जाते होंगे, ऐसा तो नहीं है ऐसे ही छोड़ जाते होंगे ग्राउंड को, नहीं ना। तो ये प्री, पोस्ट और ड्यूरिंग की पूरे आप पढ़ोगे सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती है, कैसे होती है, ठीक है। चलो पढ़ते हैं। सबसे पहली कमेटी होती है हमारे पास में कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज करने के लिए, इस कमेटी को बोला जाता है technical committee. This committee responsible for the technical conduct of the event. जो भी कोई टेक्निकल कंडक्ट होता है, टेक्निकल कंडक्ट में क्या आता है, जैसे रेफरीज अपॉइंट करना, जजेस अपॉइंट करना, स्टार्टर्स, अंपायर्स, टाइम कीपर्स, ये सबको अपॉइंट करना टेक्निकल कमेटी का काम है, ठीक है। उसके अलावा आपको इसे मतलब बाय हार्ट लर्न नहीं करना है, कुछ कमेटीज़ को दिमाग में रख लो, पूछी जा सकती है एग्जाम में। नेक्स्ट ट्रांसपोर्ट कमेटी, ना नाम से समझ में आ रहा है, this committee is responsible providing facilities regarding transport, team के लोगों के लिए स्पोर्ट्स इवेंट पे ले जाने के लिए उनको ट्रांसपोर्ट कमेटी हो गई, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका रिसेप्शन कमेटी। नाम से ना हिंदी में, इंग्लिश में अपने आप बना के लिख दो कि हिंदी में सोचना function. Reception committee, the member of this committee are responsible to welcome the chief guest and spectators at opening and closing ceremony. Reception receive कर रहे हैं वो, चीफ गेस्ट आएंगे उनका स्वागत करने के लिए, जो स्पेक्टेटर्स हैं, जो ऑडियंस है उनका स्वागत करने के लिए, ठीक है, रिसेप्शन कमेटी हो गई। बोर्डिंग एंड लॉजिंग कमेटी, नाम से समझ में आ रहा है, is responsible for making necessary arrangement for providing accommodation. Boarding मतलब क्या, घर भैया बहुत बड़े बड़े ये जो स्पोर्ट्स पर्सन आ रहे हैं कौन से होटल में रुकेंगे, क्या उनको खाना खिलाया जाएगा, पूरा भैया वो तरीके से उनके लगेज के साथ वो वहाँ पहुँच जाए जहाँ उन्हें रह-, रहना है। तो ये क्या हो गया हमारा boarding and lodging committee. Ground and equipment committee, ये किसी भी स्पोर्ट्स इवेंट की सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी होती है। This committee makes necessary arrangement related to equipments of event. भैया भैया क्रिकेट में जितने भी इक्विपमेंट चाहिए वो सब वहाँ ग्राउंड पे पहुंच जाए और ग्राउंड पे बढ़िया सा हो जाए, तो ये ग्राउंड एंड इक्विपमेंट कमेटी का काम होता है, ठीक है। एक दो कमेटी और है, ये कमेटी तुमने रोज हमेशा जब भी मैच होता है इस कमेटी के लोगों को आप, आप भागते हुए आता हुआ देखते हो हमारे इंजर्ड प्लेयर की मदद करने के लिए। कौन सी कमेटी हो गई ये, फर्स्ट एड कमेटी, ठीक है, medical and first aid committee. इस कमेटी का क्या काम है कि भाई जो भी इंजर्ड हो गया है गेम के दौरान उनको जाके ये मेडिकल असिस्टेंस देते हैं। पब्लिसिटी कमेटी, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है। जैसे ही कोई भी मैच होने वाला होता है, कोई बड़ा से बड़ा स्पोर्ट्स इवेंट होने वाला होता है, उससे पहले तुम जो है मोबाइल चलाओगे तो उसका ऐड दिख जाता है। आजकल तो इन्फ्लुएंसर्स भी आके ऐड करते हैं, टीवी पे ऐड दिख जाता है कि भैया हाँ आईपीएल शुरू होने वाला है, हाँ भाई वर्ल्ड कप आने वाला है। तो ये पब्लिसिटी कमेटी का काम होता है कि ऑडियंस को पता चले ये टूर्नामेंट होने वाला है, फिर उनकी एक्साइटमेंट बढ़ेगी उसको देखने के लिए, फिर वो जाकर टिकटें खरीदेंगे और जो है पूरा का पूरा सब कुछ होगा। कैसे, जब तक हमें पता ही नहीं टूर्नामेंट होने वाला है, तो पब्लिसिटी कमेटी का काम है पूरे इवेंट को पब्लिसाइज करना, ठीक है।
नहीं भाई वर्ल्ड कप।
All the press releases, press conferences are organise by this committee. उसके बाद जब जीत भी जाते हैं तो बताना भैया ये जो वो स्पीचेस नहीं होती मैन ऑफ द मैच वगैरह की, वो सब काम पब्लिसिटी कमेटी का है, ठीक है। नेक्स्ट फाइनेंस कमेटी, भैया सारा पैसा तो यही हैंडल करते हैं, क्या कहाँ खर्चा होगा, ठीक है। रिफ्रेशमेंट कमेटी, ये बहुत बढ़िया कमेटी है भाई, खाने पीने का ध्यान तो रखा जाएगा ना, जो जो इवेंट में ऑर्गेनाइजेशन में है उन सबके खाने पीने का ध्यान रखती है रिफ्रेशमेंट कमेटी। मैंने दस कमेटी कराई है, तुम छः लर्न कर लेना बस, और ऐसे कोई बाय हार्ट लर्न नहीं करना है, सिंपल सोच लो ट्रांसपोर्ट कमेटी का क्या काम होगा, इस कमेटी का क्या काम होगा, अपने आप बना के लिख देना, दैट्स इट। अब पढ़नी है प्री पोस्ट और वो जो है ड्यूरिंग वाले फंक्शन जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो पढ़ा देती हूँ। इसको भी मैंने बहुत सिंपल सा आप लोगों के लिए बना दिया, तो आप लर्न कर लो।
तो
तो अब देख लो pre tournament, during tournament and post tournament duties जो होती है, इसमें हम किसी स्पेसिफिक कमेटी की नहीं बता रही हूँ मैं, एग्जाम में डायरेक्ट आपको तीन चार नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, बताओ प्री टूर्नामेंट ड्यूटीज। तो हम एक प्री टूर्नामेंट ड्यूटीज याद कर लेते हैं कि हर कमेटी क्या क्या रोल निभाती होगी प्री टूर्नामेंट में, ठीक है। रीड करते हैं ऐसा कुछ, इससे मैंने इतनी सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पे गिवन है आपको लर्न भी नहीं करना पड़ेगा, अपने आप समझ लो ये हो गई प्री टूर्नामेंट ड्यूटीज। जैसे सबसे पहले जब भी कोई मैच होना हो, टूर्नामेंट होना हो, सबसे पहले क्या होगा, sit along with the authorities to prepare the budget of the tournament. सबसे पहले तो बजट का हिसाब लगाया जाएगा ना, जैसे तुम्हें भी अपना बर्थडे करना है तो तुम सबसे पहले बजट देखोगे, भाई मेरा बीस हज़ार का पच्चीस हज़ार का बजट है, इसमें इस वाली जगह पर मेरा बर्थडे अच्छे से हो जाएगा। तो भाई बजट डिसाइड करना सबसे पहले प्री टूर्नामेंट ड्यूटी हो गई। To prepare the schedule of the tournament, अब भाई कौन सी टूर्नामेंट किस टाइम पे होगा, जैसे तुम कहते हो ना बर्थडे इस डेट पे है मेरा शाम को पाँच बजे, वैसे ही शेड्यूल बनाना हर चीज़ों का वो हो गया, ठीक है। Keep in mind the level of competition, अब ये जिस टूर्नामेंट में होगी लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन डिसाइड करना, सीनियर है, जूनियर है, ओपन है, ठीक है। To prepare the ground, courts और स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, ये काम है प्री टूर्नामेंट। ग्राउंड बढ़िया हो, जितने भी इक्विपमेंट्स है स्पोर्ट के वो बिल्कुल बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज्ड हो। कोर्ट जो है, जैसे बैडमिंटन का कोई टूर्नामेंट है, बैडमिंटन कोर्ट, बास्केटबॉल कोर्ट, सब कुछ बिल्कुल बढ़िया हो। Keep the first aid and medical kit ready, ये प्री टूर्नामेंट है, ठीक है। To prepare fixtures and send tournament details to various teams. अब फिक्सचर्स जो अगला टॉपिक है हमारा, फिक्सचर्स बनाना, किस टीम का मैच किसके साथ होगा, कब होगा, कौन से टूर कौन से तरीके से होगा, नॉकआउट टूर्नामेंट है या लीग टूर्नामेंट है, ये सब डिसाइड करना, जो जो टीम जो खेलने वाली है उन तक बात पहुंचा देना, ये काम होगा। Make necessary arrangement regarding lodging and boarding of players and official, players कहाँ रुकेंगे, ऑफिशियल्स कहाँ रुकेंगे, अरेंज प्राइसेस एंड सर्टिफिकेट, जो जीतेंगे उन्हें क्या प्राइज मिलेगा, ट्रॉफी कैसी बनेगी, सर्टिफिकेट्स मिलेंगे, ये हो गई pre tournament. You it will be given to you in the Google Drive link, ठीक है। Next during the tournament, during tournament क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ensure proper arrangement during inauguration, ठीक है, इनॉग्रेशन सेरेमनी बढ़िया से हो जैसे टूर्नामेंट स्टार्ट हो, checking players, arenas, equipments and also checking eligibility form of participating team, ठीक है। Give refreshment and meals to official and players, उन्हें अच्छा खाना खिलाना। Provide next event schedule to the teams from time to time, जो जो इवेंट होने वाला है उनका उनको टाइम टू टाइम बताते रहो, अब ये होगा, ये होगा, ये होगा। मेक नेसेसरी अनाउंसमेंट, भाई स्पेक्टेटर्स के लिए अनाउंसमेंट जारी रहनी चाहिए। To prepare score sheets and concern record of the teams, जैसे हम कोई मैच देख रहे होते हैं तो वहाँ टीवी पे चल नहीं रहा था स्क्रीन के ऊपर बड़ी बड़ी, इतना स्कोर हो गया, इतना स्कोर हो गया, वो तो ड्यूरिंग टूर्नामेंट का काम है ना, ठीक है। To maintain discipline, discipline maintain करके रखना अमंग स्पेक्टेटर्स, ऐसा नहीं कोई भाग के मैच पे तो भाग कर आ जाए, आ भी गया तो भैया उसे वहाँ से लेके जाना और पूरा डिसिप्लिन मेंटेन हो, ऐसा ना मेंटेन करना।
डिसिप्लिन मेंटेन वो।
And provide first aid to injured player, ये ड्यूरिंग टूर्नामेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। प्री टूर्नामेंट में फर्स्ट एड किट रेडी रखना, ड्यूरिंग में फर्स्ट एड किट को वहाँ तक पहुँचाना उनके पास तक। To coordinate among different committees, जो जो कमेटी उस समय पे काम कर रही है, पब्लिसिटी कमेटी कैमरा लेके जो है वो कर रही है, लाइव कर रही है, फर्स्ट एड कमेटी है, खाना खाने वाली कमेटी भी है, सब कमेटीज़ के बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए कि सब अच्छे से काम कर रहे हो। ये ड्यूरिंग टूर्नामेंट हो गई, ठीक है। आप पढ़ते हैं पोस्ट टूर्नामेंट कमेटी। अब जैसे ही टूर्नामेंट खत्म होता है, लॉजिकली सोचो सबसे पहले क्या होता है भाई, प्राइजेस डिस्ट्रीब्यूट करे जाते हैं, सर्टिफिकेट दिया जाता है, तो ये पोस्ट टूर्नामेंट की हो गई। इंश्योर प्रेस नोट, भाई प्रेस में नोटिस जाना चाहिए, सारे मीडिया पे फैल जानी चाहिए, खबरें हो रही हो हर जगह, भाई ये वाली टीम जीती है, ये मैन ऑफ द मैच है, ये काम है।
To provide security refunds to departing teams, ये एक लाइन आप लर्न कर लो। To ensure payments to the official, सबकी पेमेंट अच्छे से हो जाए, जिस जिस इंसान की पेमेंट होनी है वो अच्छे से हो जाए। To प्रोमेंट, to present mementos to the chief guest and team escorts, ठीक है। जनरेट एग्जैक्ट एक्सपेंडिचर रिपोर्ट। अब लास्ट में क्या है भाई, अब पहले तो बजट बनता है ना, अब लास्ट में कितना खर्चा हो गया एग्जैक्टली लिखो। To collect all records related to the events from officials, ये है आपके आफ्टर द टूर्नामेंट या फिर आपका हो post tournament duties. You can learn any five of them and you can write it and you will get full marks, ठीक है जी। तो अब हमने अपने दो टॉपिक बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिए हैं, जो है हमारे, uh, the functions of sports event management, ठीक है। What are the five function, please मुझे जल्दी से कमेंट कर दो लाइव चैट के अंदर और चैट के अंदर और जो है कमेंट सेक्शन के अंदर। हमने ड्यूटीज़ भी पढ़ ली, कमेटीज़ भी पढ़ ली, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास एक आता है हमारा topic fixtures and their procedure. इसमें आप जानोगे, जैसे आप देखते हो हमने कहा कि इंडिया और पाकिस्तान का मैच हुआ, ठीक है, और हम कह रहे हैं कि भैया इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ, अलग-अलग मैचेस जो हम होते हुए देखते हैं तो वो मैचेस टीम लेवल पे कैसे डिसाइड करा जाता है, कौन सा टीम का कौन सा टीम के साथ मैच होगा, वो एक फिक्सचर्स बनाने के प्रोसीजर के थ्रू डिसाइड होता है। अलग-अलग टाइप के टूर्नामेंट्स में अलग-अलग टाइप के फिक्सचर्स लगते हैं, तो फिक्सचर्स वाला topic is very vast topic और उसमें आपको डाउट्स बहुत आते हैं, तो उसका अगला लाइव सेशन होगा आपका, तो वो मैं कोई वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर रही उसकी, कोई जो है मैं अभी नहीं बता रही हूँ। आई विल कम लाइव, मैं लाइव आके तुम्हें फिक्सचर्स बनाना सिखा दूंगी and I will tell you how to draw fixtures, क्या डाउट्स होंगे आप मुझे लाइव चैट में पूछता रहना and I will keep on clearing them, ठीक है। तो वो अभी हम अपने एग्जाम से पहले we will keep a live session for the fixtures. अभी पढ़ते हैं हम अपना अगला टॉपिक, ठीक है। तुम कहोगे तो मैं ट्वेंटी मिनट्स की थर्टी मिनट्स की एक कॉम्पैक्टेड वीडियो भी बना दूंगी, बट मैंने सोचा है इसको हम लाइव में भी जो है एक बार डिस्कस करेंगे। तो अब चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे जो है हमारा इंट्रामुरल एंड एक्स्ट्रामुरल, ठीक है। तो ये पहले नहीं था इस ज़माने में, अब की बार आप लोग रिलेटेड हो गया, पहले काफ़ी समय से ये टॉपिक डिलीटेड था, बट बहुत स्कोरिंग है, बहुत आसान टॉपिक है। Intramural, extramural, meaning, objective and significance. तो इंट्रामुरल क्या होता है, चलो पढ़ते हैं। तो इंट्रा जो है दो वर्ड से बना है मिलकर, ये आपको याद रखना, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। इंट्रा मतलब होता है विद इन, मुराल मतलब होता है wall. So we can say that activities which are perform within the walls और विद इन द कैंपस और an institution are called intramural. जैसे तुम्हारे स्कूल के अंदर क्लास सिक्स टू लेके जो है एट्थ तक का एक मैच हुआ है, उसमें तुम्हारे स्कूल के ही बच्चे पार्टिसिपेट करें, जैसे red house, yellow house, blue house, और उनके बीच में मैच हो रहा है, तो वो क्या हो गया, वो आपका इंट्रामुरल कॉम्पिटिशन है। तुम्हारे स्कूल के बच्चे आपस में कॉम्पीट कर रहे हैं विद इन योर कैंपस, ठीक है। तो जो भी कोई ऐसे कॉम्पिटिशन्स होते हैं जो विद इन द कैंपस कराए जाते हैं, बाहर के स्कूल के बच्चे नहीं आए हैं, उसे हम इंट्रामुरल कहते हैं, ठीक है। तो इंट्रामुरल कॉम्पिटिशन हमारे स्कूल में बहुत ज़्यादा होता है, जैसे डिबेट कॉम्पिटिशन भी होता है इंट्रामुरल में, स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन बहुत सारे होते हैं, बैडमिंटन मैच, फुटबॉल मैच होते हैं ना, A B C D team बनी होती है, आपस में स्कूल के ही बच्चे कम्पीट कर रहे होते हैं। ऐसा ऑफिस लेवल पर भी होता है और बड़े बड़े लेवल पर ये होते हैं, ठीक है। तो इंट्रामुरल मतलब क्या हुआ, जो perform within the campus, within the institution होते हैं, इसके पार्टिसिपेंट्स भी विद इन द कैंपस से ही आते हैं। जैसे तुम्हारे स्कूल का red house, blue house, green house का फुटबॉल मैच मान लो, ठीक है।
चलो अब इंट्रामुरल जो कंपटीशन होता है इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ये क्यों कराए जाते हैं। सबसे पहले जो हो गया सिलेक्शन फॉर एक्स्ट्रा मुराल। जो भी बच्चा इंट्रामुरल कंपटीशन में अच्छे से परफॉर्म करता है हम उसे एक्स्ट्रा मुराल के लिए लगा, लगा लेते हैं एक लिस्ट में, भाई ये बच्चे ने फुटबॉल मैच में इंट्रामुरल मैच में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दी है, अब इसको अगले स्कूल में खिलाने के लिए ले जाएंगे, तो सिलेक्शन हो जाते हैं एक्स्ट्रा मुराल के लिए। ग्रुप कोहेशन, टीम स्पिरिट बच्चों के अंदर बढ़ जाती है, एक दूसरे से उनको जो है खेलने के साथ में प्रैक्टिस हो जाती है तो बहुत फ़ायदा मिलता है। प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, उन्हें बहुत एक्सपीरियंस मिलता है। भाई एक तो अपने स्कूल के इन्वायरमेंट के अंदर हो रहा है तो इतनी टेंशन नहीं होती है, साथ ही के साथ में एक्सपीरियंस भी मिलता है। हेल्थ अच्छी हो जाएगी बच्चों की। खाली ये थोड़ी स्कूल में मैचेस बच्चों को जो है एक खाली ये है कि भाई जीत हार के लिए कराए जाते हैं, नहीं, बच्चे एक्टिव हो, हेल्दी हो, ठीक है। रिक्रिएशन के लिए ये तो आप किसी भी स्पोर्ट्स इवेंट में लिख सकते हो। कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट कराने का एक मकसद हेल्थ भी है, एक मकसद रिक्रिएशन भी है, तो ये ज़रूर लिखना, क्योंकि जब भी हम लोग चाहे फुटबॉल कॉम्पिटिशन में हमने पार्टिसिपेट ना कराओ, वहाँ जाके बैठ के देखने से ही हमें इतना बढ़िया लगता है, ठीक है। तो रिक्रिएशन के लिए होता है इंट्रामुरल। और मास पार्टिसिपेशन, क्लास के, स्कूल के इतने सारे हाउसेस के बच्चे आके पार्टिसिपेट करते हैं बिना डरे, तो मास पार्टिसिपेशन, ये इसकी सिग्निफिकेंस है, ठीक है। सिग्निफिकेंस के साथ में ऑब्जेक्टिव्स भी पढ़ लो, क्या है इसके ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। ऑब्जेक्टिव्स मतलब yes, why are we conducting intramural competition. सबसे पहला इंट्रामुरल कॉम्पिटिशन इसलिए कराया जाता है जिससे हर बच्चे को अपॉर्चुनिटी मिले गेम्स और स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करने की। स्कूल में तो हर बच्चा अपना नाम लिखवा सकता है ना, जा सकता है। To develop leadership qualities among student, तो जैसे जो टीम ए है, रेड हाउस की टीम, ब्लू हाउस की टीम, उनके जो उनके बीच में, बच्चों के बीच में लीडरशिप क्वालिटीज डेवलप हो, ठीक है। Develop feeling of cooperation, recreation हो गई, फीलिंग ऑफ स्पोर्ट्समैनशिप हो गई, providing opportunity to learn a variety of games and skill, ये हो गया आपका, ठीक है। तो these are kind of same जो आया एग्जाम में लिख देना गाइस, ठीक है। अब इंट्रामुरल समझ में आ गया, जो स्कूल की दीवार के अंदर ही अंदर होता है, स्कूल के ही बच्चे उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, उसके फायदे क्या हैं और वो क्यों कराया जाता है आपको मैंने बता दिया। This will be given to you in the Google Drive link, ठीक है। अब आते हैं हम एक्स्ट्रा मुराल। एक्स्ट्रा मुराल पढ़ के समझ सकते हो। Extra mural is derived from the Latin word extra, extra and mural. Extra means outside and mural means wall. तो विच, तो ये वो एक्टिविटीज होती हैं which are performed outside the walls of an institution और स्कूल। तो स्कूल से बाहर, उसको हम क्या कह रहे हैं भाई, बहुत सारे स्कूलों के बच्चे आ रहे हैं, A B C public school, X Y Z public school, ये पब्लिक स्कूल, भैया सारे स्कूलों के बच्चे आ रहे हैं, ठीक है। तो इसका ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, क्या ज़रूरत है एक्स्ट्रा मुरल कंपटीशन करवाने की, बच्चों को एक्सपीरियंस देना, ठीक है। घर, जो घर का मैच कहते हैं उसे, जो स्कूल के अंदर का मैच होता है, जैसे स्कूल स्कूल के बच्चे होते हैं उसका एक्सपीरियंस अलग होता है, और बाहर जाके बाकी स्कूलों के बच्चों की टीम के साथ कॉम्पीट करना, that is a different experience. कोई बच्चे ऐसे हों जो जाते हों, जिन्हों जो स्पोर्ट्स करते हो, बताओ मुझे कितना अलग एक्सपीरियंस होता है, ठीक है। मैं तो डिबेट्स के लिए गई हूँ अपने स्कूल से बाहर, स्पीचेस के लिए बहुत बार गई हूँ, तो वो बहुत अलग होता है एक्सपीरियंस उसका जो अपने स्कूल के खुद की अपने डिबेट और स्पीच के लिए होता था। I know that, ठीक है। तो ये बताओ जिन बच्चों को बताओ, to improve standards of sport, to broaden the base of sport, develop sportsmanship and fraternity. Fraternity मतलब भाईचारा, सारे स्कूलों की जो टीम है उन सबके बीच में भाईचारा बन जाए, ठीक है। Provide knowledge of new rules and advance techniques, ये इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हो गए, ठीक है। अब आसान वाले ऑब्जेक्टिव्स को बताऊँ, ये हम सिग्निफिकेंस में लर्न कर लेंगे। क्या फ़ायदा है एक्स्ट्रा मुराल कराने का, स्कूल के अंदर ही मैचेस खिलवा लो ना, एक्स्ट्रा मुराल बाहर ले जाके करवाने की क्या ज़रूरत है बच्चों को। तो सबसे पहले बच्चों की पर्सनैलिटी डेवलप होती है इससे, बाहर जाएंगे, घर में एक अलग तौर तरीके होते हैं, बाहर जाओगे, घर मतलब हमें स्कूल के नहीं हूँ, स्कूल के अंदर अलग तौर तरीका है, अपने टीचर्स के साथ में अपनापन होता है, बाहर जाओगे आप दुनिया को फेस करोगे, पर्सनैलिटी डेवलप होती है, लीडरशिप क्वालिटी डेवलप होगी, रूल्स एंड रेगुलेशन समझ पाओगे, अपने अग्रेशन को कंट्रोल कर पाओगे। गुस्सा आएगा ना कहीं कोई हल्की सी चीटिंग हो जाए या चीटिंग भी ना हो तो मैं गुस्सा आ रहा है यार मुझे जीतना, मैं इनसे हार नहीं सकता, गुस्सा आ रहा है उसे गुस्से को कंट्रोल करना आएगा। सेंस ऑफ कॉम्पिटिटिव, नहीं भैया मुझे अपने स्कूल को जितवाना है, कॉम्पिटिटिवनेस की स्पिरिट आएगी। स्टैंडर्ड ऑफ स्पोर्ट्स राइज होगा, मतलब स्कूल के इतने सही अपने आपके शहर की बच्चे के स्कूलों की टीमें खेल रही हैं, इससे स्टैंडर्ड ऑफ स्पोर्ट्स राइज होता है, ठीक है। तो याद हो गया, कुछ इसको कॉम्प्लिकेटेड मत करो। हमने पढ़ा इंट्रा मुराल स्कूल के अंदर के कॉम्पिटिशन, इंट्रा मतलब विद इन, मुराल मतलब विद इन द वॉल्स, इसका सिग्निफिकेंस पढ़ लिया, ऑब्जेक्टिव पढ़ लिया, दोनों में ऐसा अगर तुम सिग्निफिकेंस से ऑब्जेक्टिव लिख दोगे, ऑब्जेक्टिव में सिग्निफिकेंस, तो भी कोई मार्क्स नहीं कटेंगे, सेम ही है ये, ठीक है। एक्स्ट्रा मुराल क्या है, बाहर जाके जो होते हैं, जैसे बड़े सारे स्कूलों का कंपटीशन हो रहा हो साथ में, ठीक है। इसके ऑब्जेक्टिव्स, इसके सिग्निफिकेंस क्या होगी भाई, लीडरशिप क्वालिटी बनेगी, पर्सनैलिटी डेवलप होगी, नए नए रूल समझ में आएंगे, स्टैंडर्ड ऑफ स्पोर्ट्स बढ़ेगा, कॉम्पिटिशन बढ़ेगा, बस हो गया इसका सिग्निफिकेंस, ठीक है जी। और अब आते हैं हम अपने लास्ट टॉपिक पे इस चैप्टर के, स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम। ये भी पहले नहीं था, ये भी अभी आप लोगों के लिए ऐड हुआ है। यहाँ आप जानोगे कुछ स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम जो हमारे यहाँ पे करवाए जाते हैं, उनका जो एम है वो इसलिए नहीं है कि हार जीत का फैसला किया जाए, वो सोसाइटी के लिए डेवलपमेंट के लिए कराए जाते हैं। लोगों सोसाइटी में खुशियाँ फैले, सोसाइटी के अंदर लोग हेल्दी हो जाएं, इसलिए ये कराए जाते हैं स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम, ठीक है। Sports programs are games are arrange in the world as well as in our country, हर जगह पे कराए जाते हैं sports program for a specific cause. जब भी कोई स्पोर्ट्स प्रोग्राम किसी एक स्पेसिफिक कॉज के लिए कराया जाएगा तो उसको स्पेसिफिक कॉज स्पोर्ट्स प्रोग्राम कहेंगे, ठीक है। The programs motivate and create the feeling to take part in the sports program. ये ऐसे प्रोग्राम कराए जाते हैं जिसमें सबका, अब ऐसा तो नहीं है हर कोई स्पोर्ट्स में अच्छा हो, किसी किसी को लगता होगा यार मैं तो इतना अच्छा नहीं हूँ, बट मन तो करता होगा ना कभी कभी रेस में पार्टिसिपेट करने का, बट हार जीत के फैसले से सुन के ना बंदा डर जाता है, कभी पार्टिसिपेट नहीं करता। तो ये इस टाइप के स्पोर्ट्स प्रोग्राम होते हैं जिसमें हार जीत ज़्यादा मैटर नहीं करती, जिसमें आपका डेवलपमेंट ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। People become health conscious, health conscious लोगों के लिए करवाया जाता है कि आप आओ पार्टिसिपेट करो इस मैराथन में, इस रन में आप हेल्दी होगे, इस सब पर्पज से ये कराया जाता है। More and more people, different different age group के पीपल को इसमें रिक्वेस्ट करा जाता है आप आओ और पार्टिसिपेट करो, ठीक है। चलो पढ़ते हैं हम कुछ स्पोर्ट्स इवेंट प्रोग्राम।
स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम, सबसे पहला स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम आपके स्कूल में होता है, that is a sports day. हाँ, स्पोर्ट्स डे में हार जीत होती है, बट स्पोर्ट्स डे का रियल मोटिव होता है कि स्कूल का हर बच्चा जो है उसमें पार्टिसिपेट कर पाए, फिजिकली डेवलप हो, हेल्दी हो और हैप्पी हो, रिक्रिएशन हो उनका, इसलिए स्पोर्ट्स डे कराया जाता है, ठीक है। और हेल्थ रन करवाई जाती है, रन फॉर फन, जैसा समझ में आ रहा है, फन के लिए, मज़े के लिए रन कराई जा रही है। Run for a specific cause, किसी एक स्पेसिफिक कॉज के लिए रन कराया गया है। रन फॉर यूनिटी, तो सबका एक एक डेफिनेशन देख लेते हैं, एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले स्पोर्ट्स डे, अरे खुद नहीं एक्सप्लेन कर सकते कि अपनी लैंग्वेज पे लिख दो क्या होता है स्पोर्ट्स डे। तो स्पोर्ट्स डे एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो स्कूल में हर साल अनाउंस करवा जो है ऑर्गेनाइज कराया जाता है, ठीक है। It is an event not only to showcase abilities and power of children and youth in the sports field, but also great opportunity for community member to meet, greet and interact with each other. Sports day खाली इसलिए नहीं कि कौन बच्चा अच्छा भाग दौड़ करते हैं, कौन बच्चे अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, एथलीट्स हैं, इसलिए नहीं भैया। स्पोर्ट्स डे में क्या होता है, हम भी जाते हैं, हमारे पेरेंट्स को भी बुलाया जाता है, टीचर्स को भी, एक मीट ग्रीट का अच्छा सा माहौल बन जाता है, सबके मन में ऐसा आता है और हम भी बढ़िया से जो है फिजिकली फिट हो जाए, एक माहौल भी जो सेट होता है उसके लिए भी स्पोर्ट्स डे बहुत बढ़िया होता है। It also reflects organisational strength of the society members and various other organising institution. इसको मत लिखना, डिफिकल्ट लग रही है तो मतलब एक तरीके की ना स्ट्रेंथ पता चलती है इससे सोसाइटी के अंदर आपकी ऑर्गेनाइजेशन की। To celebrate sports day the focus should not only, ये लिखना line, to celebrate sports day the focus should not only be on the participants of talented athletes but displaying a wide variety of skill. ऐसा नहीं है कि भैया स्पोर्ट्स डे स्कूल में तो सिर्फ टैलेंटेड बच्चे जो पता है उन्हीं को जो है चांस दे दिया, नहीं, सब बच्चों को चांस देना चाहिए। Major focus should be maximum engagement and involvement of community members, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें एंगेज हों। इंपॉर्टेंस क्या है स्पोर्ट्स डे की? लीडरशिप इंक्रीज होती है, रिक्रिएशन है, participant make student fit and healthy, children learn cooperation, unity, respect for each other. कोई भी आप लर्न कर सकते हो इंपॉर्टेंस, ठीक है। अब हेल्थ रन, हेल्थ रन जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है, इसका जो पर्पस है हार जीत नहीं है, हेल्दी रहना है। Such kind of run is generally conducted for improving the health standards in society. ये ऐसे होता है मोहल्ले में हेल्थ रन ऑर्गेनाइज करा दी, किसी एक लोकेलिटी में हेल्थ रन ऑर्गेनाइज करा दी, ठीक है।
Awareness about
Importance of physical activity, लोगों को बताना भाई घर में बैठ के टीवी और इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया स्क्रोल नहीं करना है, बाहर निकलो, घूमो फिरो, अपने ऊपर फिजिकली अपने हेल्थ पे ध्यान दो। In this run the purpose of the runner is not to win, runner जो है जीतने के लिए नहीं भागते हैं, बट टू पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेट करने के लिए।
to get to get
Full impact, large number of registration are required. No age bar, कोई एज बार नहीं होता पार्टिसिपेशन का, कोई भी आके पार्टिसिपेट कर सकता है।
there is health.
It is not a professional race, कोई प्रोफेशनल रेस नहीं है तो लॉन्ग डिस्टेंस की कोई जरूरत नहीं है, मैराथन्स टाइप में होती है, ठीक है। सच अ रन, अब इस टाइप का हेल्थ रन कौन कंडक्ट करवाएगा? कोई एनजीओ करवा सकती है, हेल्थ डिपार्टमेंट करा सकता है, कोई हॉस्पिटल्स करा सकती है, जिससे लोगों में हेल्दी रहने की जो है सोच आए, ठीक है। अब इसके इंपॉर्टेंस क्या होगी अपने आप सोच लो। हेल्थ रन की क्या है, हेल्थ अच्छी हो जाएगी, कोई भी लिख दो भैया, बॉडी में से स्ट्रेस जो है रिड्यूस होगा, आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छा होगा, हार्ट अच्छा होगा, ओबेसिटी रिड्यूस होगी, सिंपल एडवांटेजेस आ गई इसकी। अब आता है नेक्स्ट पे रन फॉर फन। जैसे समझ में ही आ रहा है पढ़ के, it is for recreation, it is for fun. तो जो भी रन कराया जाता है फन के लिए, रिक्रिएशन के लिए, वो रन फॉर फन होता है। जैसे हमारे स्कूल में आपने देखा है स्पोर्ट्स डे पे कई बार ना बाद में पेरेंट्स के लिए वो लेमन रेस होती है, चम्मच में जो है लेमन रखते हैं, सैक रेस होती है, वो बोरे में रेस होती है। तो वो ये फन, रन फॉर फन होता है, एक बहुत ही खुशनुमा सा माहौल बनाने के लिए और बहुत ही हैप्पी माहौल बनाने के लिए ये रन फॉर फन कराया जाता है, ठीक है। इसमें भी कोई एज, कोई जो है इन सब चीज़ों एज बार नहीं होता, ये सब नहीं सोचना होता। बट हाँ ये है कि ये जो रन फॉर फन होता है वो Physical Education टीचर की देखरेख में होना चाहिए, ऐसा ना हो कि कोई मिसहैपनिंग, कोई एक्सीडेंट हो जाए इस चक्कर में, फनी रेस करवाने के चक्कर में, बस ये ध्यान रखना होता है, ठीक है। Sometimes these runs are also conducted to raise funds. कभी कभी ना फंड्स रेस, चैरिटी करने के लिए भी ये रन फॉर फन रखवाए जाते हैं। एग्जाम्पल क्या है इनके, रोड रनिंग और हो गया teacher and child race, parent and child race, three leg race, sack race, वो एक एक हाथ बांध के भी रेस करते हैं, पैर बांध के, वट एवर। तो ये सब क्या है, ये क्या है, रन फॉर फन है, ठीक है। अब चलो पढ़ते हैं हम रन फॉर स्पेसिफिक कॉज। ये किस लिए होता है, ये इवेंट इसलिए होता है जैसे कोई स्पेसिफिक कॉज के लिए आप जो है रन करें, उसके रिलेटेड लोगों में अवेयरनेस बढ़े, लोग उसके बारे में समझे, ठीक है। तो this event is generally conducted to spread awareness about social issues like cleanliness. जैसे क्लीनलीनेस ड्राइव हो रही है, लोग भाग रहे हैं, एक मैराथन हो रही है, उसमें लोगों ने पोस्टर्स भी पकड़ रखे हैं, बट उसके में मैसेज क्या जा रहा है, एनवायरनमेंट को साफ रखो, प्रमोटिंग ग्रीन एनवायरनमेंट, साफ सुथरा एनवायरनमेंट रखो। Purpose of such event is to spread awareness, awareness बढ़ाने के लिए ये रन फॉर स्पेसिफिक कॉज होता है। जब भी कॉज वाला है अवेयरनेस लिखना, जैसे जो है अलग अलग डिजीजेस से रिलेटेड आप जो है आप अपना जो है रन फॉर स्पेसिफिक कॉज कर रहे हो, उसमें ना कई बार ना बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ को भी बुला लिया जाता है, वो भी आके जो है रन करते हैं, सो that उसको अटेंशन मिलेगी मूवमेंट को और फिर लोगों को अवेयरनेस ज़्यादा बढ़ेगी। Last but not the least आता है हमारा रन फॉर यूनिटी। यूनिटी मतलब भाईचारा, एकता बढ़ाने के लिए करा जाता है run for unity. In such type of a run the purpose is to promote feeling of integrity and brotherhood in community, state, nation or among different religions. Such event help to develop bonding and a sense of togetherness among people. ये इसलिए कराई जाती है जितने आजकल दुनिया में लोग एक दूसरे के दुश्मन होते जा रहे हैं, भेदभाव बढ़ते जा रहे हैं, रिलीजन, कास्ट, कलर के बेसिस पे जो डिस्क्रिमिनेशन कई बार हमारी सोसाइटी में होता है, अमीरी गरीबी लोग जो है इतना डिस्क्रिमिनेट करते हैं एक दूसरे के साथ, लड़ाइयाँ करते हैं, झगड़े करते हैं, वो सब ना हो। एक आप कोई मोहल्ला ही देखोगे ना, उसमें भी सब लोग ऐसी पॉलिटिक्स करते हैं, आपस में लड़ाइयाँ करते हैं। तो रन फॉर जो है यूनिटी इसलिए होता है कि लोगों के मन में से जो है ये बुराइयाँ हटे। आपस में जब आप एक दूसरे के साथ खेलने जाओगे ना, रन करने जा रहे हो, बातचीत कर रहे हो, तो अपने आप वो बुरी चीज़ें दिमाग में से हट जाती हैं। तो रन फॉर जो है जो है यहाँ पे हमारे लिए इसलिए आता है ये रन फॉर यूनिटी, ठीक है। स्कूल में भी जब स्पोर्ट्स डे होता है ना तो कुछ चार बच्चे जिनसे हम बात नहीं भी कर रहे होते ना, उनसे भी बात होनी शुरू हो जाती है खेल के बहाने कि चल भाई हम तो साथ में खेलते हैं। तो बस यही है आपका last topic run for unity, ठीक है। तो ये हो गया आपका रन फॉर स्पेसिफिक कॉज भी। तो इससे हमारा स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम भी कंप्लीट होता है, टॉपिक जो मैंने आपको जो है कवर करवा दिया है। यहाँ पे आपका पूरा ये वाला Physical Education का पहला चैप्टर कंप्लीट होता है। हुआ भी या नहीं भी हुआ है, नहीं भी इसलिए हुआ है क्योंकि जो हमारा फिक्सचर्स वाला टॉपिक है जो एग्जाम में काफ़ी सारे नंबर आपके सिक्योर कराएगा, उसका हमारा सेपरेट वीडियो आएगा और सेपरेट लाइव सेशन रहेगा। जो हम जैसे हमने इंग्लिश में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को अलग से पढ़ा था ना, इसको आप फिक्सचर्स को अपना रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मान लो, इसे मैं अलग से प्रैक्टिस कराऊंगी, इसमें डाउट्स आते हैं तो डाउट्स क्लियर कराए जाएंगे। So with this will meet in the next video, जहां हम नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, चैप्टर नंबर टू को। So bye bye, best of luck, मिलते हैं नेक्स्ट।